अभी जल्द आपके पास लौटूंगा इस चर्चा में। सबसे पहले चलते हैं सीधा नैन्सी के पास, बता रही है कौन किस सीट पर जीता है। Nancy, up to you.
शुक्रिया अभिषेक। और अभी तक हम अपडेट अपने सभी दर्शकों को बता देते हैं कि आखिरकार किस सीट से कौन प्रत्याशी जीता है। सबसे पहले शुरुआत हॉट सीट वाराणसी से ही करेंगे, जहां हॉट सीट वाराणसी जो कि एक बेहद ही हॉट सीट रही है और यहां से खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावी मैदान में थे। हालांकि उनका जो जीत का मार्जिन है वो बहुत ज्यादा नहीं है, डेढ़ लाख के मार्जिन के साथ उन्होंने यहाँ पर जीत हासिल की है। चलिए अगली सीट की ओर भी रुख कर लेंगे कि आखिर वो अगली सीट कौन सी है जिस पर जो नतीजा है वो आ चुका है और उस सीट पर कौन जीता है। गांधीनगर सीट से रुक कर अगर बात करें तो यहां पर सोनल पटेल जो कि कांग्रेस की तरफ से चुनावी मैदान में थी वो हार गई हैं। उनके सामने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मैदान में खड़े थे, बीजेपी की तरफ से चुनावी मैदान में थे और उन्होंने जीत हासिल कर ली। अगली सीट की ओर रुख कर लेंगे। गांधीनगर के बाद अब अगली सीट कौन सी है, तो अगली सीट जो है वो लखनऊ सीट है। तो लखनऊ सीट से यहाँ राजनाथ सिंह जीते हैं। राजनाथ सिंह उनके सामने जहां बसपा और सपा दो प्रत्याशी थे और उन्होंने दोनों को ही पछाड़ते हुए जीत हासिल यहां से कर ली है। अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं। अब लखनऊ के बाद में अगली सीट वो कौन सी है, तो कोटा। ये सीट कोटा पर भी निर्णय आ चुका है, नतीजा आ चुका है। यहां से ओम बिरला बीजेपी के चुनावी चिन्ह से जहां उन्होंने जीत हासिल की है। प्रहलाद गुंजल जो कि कांग्रेस की तरफ से चुनावी मैदान में थे हार चुके हैं। कोटा सीट के बाद अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं कि वो कौन सी सीट है जिस पर जो नतीजा है वो स्पष्ट हो चुका है। तो अरुणाचल की ये सीट है, पश्चिम सीट अरुणाचल की, यहां से कांग्रेस की नवाब तुकी हार चुके हैं। और इसके अलावा अगर जीत की बात करें तो यहां पर किरेन रिजिजू जो कि बीजेपी की तरफ से चुनावी मैदान में थे ये जीत गए हैं। चलिए अगली सीट की ओर रुख कर लेंगे। अरुणाचल पश्चिम सीट के बाद में वो कौन सी सीट है, अरुणाचल पश्चिम सीट के बाद में अब मंडी सीट आ जाती है। मंडी सीट पर भी नतीजा साफ हो चुका है। कंगना रनौत यहां से बीजेपी की तरफ से चुनावी मैदान में थी। कंगना रनौत ने जीत हासिल की है, एक बड़ी लीड के साथ उन्होंने यहां पर विक्रमादित्य सिंह को हरा दिया है। मंडी के बाद अगली लोकसभा सीट कौन सी है वो उस पर भी नजर डाल लेते हैं कि आखिर किस सीट पर नतीजा आ चुका है। तो अगली सीट जो है वो उन्नाव सीट है। बेहद ही दिलचस्प ये, जहां साक्षी महाराज चुनावी मैदान में थे और वे जीत चुके हैं। बीजेपी की तरफ से चुनावी मैदान में उन्होंने अपनी पूरी दमखम के साथ में जहां प्रचार किया था और अब उन्हें अच्छी लीड के साथ में यहां जीत हासिल हुई है। उन्नाव के बाद अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं कि वो अगली सीट कौन सी है जिस पर जो नतीजा है वो आ चुका है। तो अगली ये सीट है फैजाबाद, जहां पर अवधेश प्रसाद जीते हैं। दिलचस्प है ये देखना, चूंकि देखिए यहां से जहां अवधेश प्रसाद जो कि सपा की तरफ से इंडिया गठबंधन की तरफ से चुनावी मैदान में थे, बीजेपी की तरफ से लल्लू सिंह थे, ये हार गए हैं। काफी जो मुद्दा था राम मंदिर का वो भुनाने की कोशिश की गई, लेकिन अयोध्या में ही बीजेपी कहीं ना कहीं हारती हुई नजर आई है। चलिए फैजाबाद के बाद अगली वो लोकसभा सीट की ओर नजर डाल लेते हैं कि वो कौन सी सीट है जिस पर चुनावी जो परिणाम है वो स्पष्ट हो चुके हैं। गोरखपुर ये लोकसभा सीट जहां से बीजेपी के प्रत्याशी रवि किशन जो कि जीत हासिल कर चुके हैं और बेहद ही हॉट प्रोफाइल ये सीट रही है। हालांकि बीजेपी ने यहां से जीत हासिल कर ली। गोरखपुर के बाद अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं कि अगली सीट कौन सी है। रायबरेली, जो कि खुद राहुल गांधी यहां से चुनावी मैदान में थे अच्छी खासी लीड के साथ। इसके पहले आप चूंकि चर्चा भी कर रहे थे कि साढ़े तीन लाख के करीब उन्होंने यहाँ से अपनी लीड बनाई है और साढ़े तीन लाख के अंतर के साथ राहुल गांधी ने चुनावी मैदान में जहां जीते वो हासिल वो कर चुके हैं। चलिए रायबरेली के बाद अब अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। कौन सी सीट है वो? लखीमपुर खीरी ये सीट। लखीमपुर खीरी की बात करें तो यहाँ पर सपा यानी कि इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी उत्कर्ष की जीत हुई है। उनके सामने बीजेपी और सपा सपा और बसपा, जहां बसपा की तरफ से भी मैदान में यहां पर चुनावी मैदान में प्रत्याशी थे, लेकिन यहां पर इंडिया गठबंधन की तरफ से उत्कर्ष वर्मा की जीत हुई है। इसके बाद लखीमपुर खीरी के बाद अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। मैनपुरी, मैनपुरी पर भी चुनावी परिणाम स्पष्ट हो चुके हैं, साफ हो चुके हैं। यहाँ पर डिंपल यादव सपा की तरफ से मैदान में थी, जीत हासिल उन्होंने कर ली है। इंडिया अलायंस की तरफ से चुनावी मैदान में खड़ी हुई थी डिंपल यादव, अच्छे खासे लीड के साथ उन्होंने यहाँ पर जीत हासिल की है। मैनपुरी के बाद अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। वो कौन सी लोकसभा सीट? सुल्तानपुर सीट। सुल्तानपुर पर भी चुनावी परिणाम आ चुका है और यहाँ से सपा के ही राम भुआल निषाद जीत चुके हैं, यानी कि इन्होंने जीत हासिल कर ली है। अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। सुल्तानपुर के बाद विदिशा, काफी हॉट प्रोफाइल ये सीट रही है, चर्चित ये सीट रही है। खुद यहां से शिवराज सिंह चौहान पूर्व मुख्यमंत्री चुनावी मैदान में थे और यहां से शिवराज सिंह चौहान ने भारी लीड के साथ लगभग छह या साढ़े छह लाख के अंतर के साथ में उन्होंने यहां जीत हासिल की है। विदिशा के बाद अगली लोकसभा सीट वो कौन सी है जहां पर चुनावी परिणाम आ चुके हैं? राजगढ़ ये सीट है। राजगढ़ बेहद ही दिलचस्प ये सीट रही थी, चूंकि खुद बत्तीस साल के बाद यहां दिग्विजय सिंह चुनावी मैदान में उतरे थे और कांग्रेस की एक सीट पाने के लिए उन्होंने, जहां पूरी कांग्रेस ने जीतोड़ मेहनत की, लेकिन यहां से कांग्रेस हार चुकी है। बीजेपी के रोडमल नागर यहां से चुनावी मैदान में थे और उन्होंने जीत हासिल कर ली। चलिए अगली लोकसभा सीट की बात करेंगे। गाजीपुर सीट पर यहां फिर से सपा ने यहां पर जीत हासिल की, यानी इंडिया अलायंस की जीत हुई है। यहां पर अफजाल अंसारी जीत चुके हैं। इसके बाद अगली लोकसभा सीट की बात कर लेते हैं। गाजीपुर के बाद गुना सीट, ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कि 2019 में हार गए थे, लेकिन उसके बाद में उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की और अब एक अच्छी खासी लीड के साथ उन्होंने जीत हासिल कर ली है। गुना के बाद अगली लोकसभा सीट की ओर रुख करते हैं कि आखिर वो कौन सी सीट है जिस पर परिणाम जो नतीजे हैं वो आ चुके हैं। इंदौर काफी दिलचस्प है, वहां पर मुकाबला रहा, चूंकि कांग्रेस की तरफ से कोई प्रत्याशी नहीं रहा। नामांकन के आखिरी वक्त यहां कांग्रेस के प्रत्याशी ने अपना नामांकन वापस ले लिया और बीजेपी में शामिल हो गए। शंकर लालवानी एकमात्र यहां पर दमदार प्रत्याशी थे, उन्होंने अच्छी खासी जीत के साथ में दस लाख के मार्जिन के साथ जीत हासिल की है। इंदौर के बाद अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं। वो कौन सी सीट है जिस पर जो नतीजा है वो स्पष्ट हो गया है? टीकमगढ़ वो सीट, यहां पर वीरेंद्र खटीक जो कि बीजेपी की तरफ से चुनावी मैदान में थे, उन्होंने जीत हासिल कर ली। पंकज अहिरवार कांग्रेस के प्रत्याशी को शिकस्त दी है। टीकमगढ़ के बाद अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं। टीकमगढ़ के बाद वो कौन सी लोकसभा सीट है? खजुराहो। खजुराहो सीट काफी यहां पर तीखा मुकाबला देखने को मिला। वीडी शर्मा जीत हासिल कर चुके हैं। हालांकि इसके अलावा जो इंडिया अलायंस की तरफ से आरबी प्रजापति हैं, उन्हें हार का सामना करना पड़ा। चलिए खजुराहो के बाद में अगली लोकसभा सीट की ओर रुख करेंगे कि वो कौन सी सीट है जिस पर जो नतीजे हैं वो स्पष्ट हो गए हैं। रतलाम की यदि बात करें तो अनीता चौहान जो कि बीजेपी की तरफ से यहाँ पर चुनावी मैदान में थी, जीत हासिल कर ली है। कांतिलाल भूरिया एक बड़ा नाम था कांग्रेस का, हार उन्हें दी है। अनीता चौहान बीजेपी की तरफ से यहाँ पर अच्छी खासी लीड के साथ जीत चुकी हैं। रतलाम के बाद अगली सीट की ओर रुख कर लेते हैं। रतलाम के बाद वो कौन सी? बस्तर। काफी हॉट प्रोफाइल का ये सीट रही है और इस सीट से बीजेपी के महेश कश्यप जीत हासिल कर चुके हैं। बस्तर पर शुरुआत से ही जो एक लड़ाई है वो काफी दिलचस्प रही है दोनों ही पार्टियों के बीच में, लेकिन कवासी लखमा को शिकस्त देते हुए यहाँ महेश कश्यप ने जीत हासिल कर ली। चलिए अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। बस्तर के बाद वो कौन सी सीट है? रायपुर। ये सीट रायपुर में बेहद ही मुकाबला दिलचस्प रहा। बृजमोहन अग्रवाल के जो कि पहले से ही पोस्टर भी लगा दिए गए थे पार्टी के द्वारा जीत के, बधाइयां उन्हें दी गई थी और अब ये कहीं ना कहीं सच भी हो गया है। बृजमोहन अग्रवाल बीजेपी की तरफ से मैदान में थे, जीत चुके हैं। और रायपुर के बाद अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। कौन सी वो सीट है? कोरबा सीट। कोरबा भी काफी दिलचस्प रही। ज्योत्सना महंत यहां से चुनावी मैदान में थी, हार गई कांग्रेस की तरफ से। सरोज पांडे ने जीत हासिल कर ली। अच्छी खासी लीड के साथ उन्होंने यहां पर जीत हासिल की है। कोरबा के बाद अगली लोकसभा सीट की ओर रुख कर लेते हैं। सरगुजा, ये लोकसभा सीट, सरगुजा लोकसभा सीट पर भी मुकाबला दिलचस्प रहा। चिंतामणि महाराज बीजेपी की तरफ से थे, हार चुके हैं। शशि सिंह यहां पर सरगुजा से चुनावी मैदान में खड़ी हुई थी और इन्होंने यहां पर जीत हासिल कर ली है। तो चिंतामणि महाराज जो कि बीजेपी की तरफ से थे, उन्होंने जीत हासिल कर ली है। शशि सिंह हार चुकी हैं, कांग्रेस की तरफ से चुनावी मैदान में थी। तो ये वो नतीजे थे, ये परिणाम थे जिन सीटों पर अभी तक परिणाम स्पष्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है कि दोनों ही जो, अगर एनडीए की बात करें या फिर इंडिया अलायंस की बात करें, दोनों ही के बीच में इस वक्त कांटे की टक्कर है। हालांकि शाम तक का इंतजार करना होगा। शाम को जब स्पष्ट रुझान आएंगे, जब स्पष्ट नतीजे आएंगे, उसके बाद ही कहना स्पष्ट होगा कि आखिरकार किस पार्टी ने या फिर किस अलायंस ने कितनी लीड हासिल की है। ओवर टू अभिषेक।